खज्राहो का इतिहास खज्राहो का इतिहास लगवाग एक हजाब साल पुराना है अपने छेतर में खज्राहो की सबसे पुरानी ग्याद सक्तिबत्स थी छेतर में उनके उत्रादीकारियों में मौर, सुंग, कुसार, पदमबती के नाग बाकाटक, बन्स, गुप्त बन्स, पुष्पभूती, राजबन्स और गोरजर पिर्था राजबन्स सामिल थे यह बिशेस रूप से गुप्त काल के दोरान था कि इस छेतर में बस्तु कला और कला कपेका सुरूंगा हाला कि उनके उत्रादी कारियों ने कलातमक परंपरा जारी रखी सहर चंदेल समराज की पिर्थम राजबन्स और खजराहो के संस्ता पर चंदर बर्मन थे चंदर पर्मन मद्द काल में बुलंद बुंदेल खंट में सासन करने वाले रजबूत राजा थे वे अपने आप में चंदरबन्सी मानते थे चंदेले राजाओं ने 10वी से 12 पिर सताथि तक मद्द भारत में सासन कियो खजराहों के मंदरों का निर्माड नो सो पचास ईसवी से दस सो पचास ईसवी के बीच इनी चंदिल राजाओं दुआरा किया गया मंदों के निर्माड़ के बाद चंदेलोंने अपनी राजधानी महुँआ इस तांतरत कर दी लेकिन इसके बाद भी खजराओं का महत्त बना रहा मत्यकाल में दरवारी कभी चंदर बर्दाई ने प्रत्वी रासु में महुआ खंड में चंदेल की उत्पत्ति का बर्णन किया है उन्होंने लिखा है कि कासी के राजपंड़े स्री की पुत्री हेमबती अपूर्व सौंदरिय की सौमनी थी एक दिन वह गर्मियों की रात में कमल पुष्पों से भरे हुए तालाब में सनान कर रही थी उनकी सुन्दरता देखकर भगवान चंदर उन पर मोहत हो गए बेमाना रूप धरण कर धर्ती पर आ गए और हेमबती का हराण कर लिया दुर्भाग के से हेमबती विधवा थी वह एक बच्चे की मा थी उन्होंने चंदर देव पर अपना जीवन नष्ट करने और चरत हनन कारूप लगाया अपनी गलती के पश्चाताप के लिए चंदर देव ने हेमबती को बचन दिया कि वह एक बीर पुत्र की मा बनेगी चंदर देव ने कहा कि वह अपने पुत्र को खजूर पर ले जाए उन्होंने कहा कि वह एक महान राजा बनेगा राजा बनने पर वह बाग और जीलों से घिरे हुए अनेक मंदरों का निर्मार करवाएगा चंदर देवने हेमबती से कहा कि राज़ा बनने पर तुमारा पुत्र एक बिसा लिया के कर आयोजन करेगा जिसमें तुमारे सारे पाप धुल जाएंगे चंदर के निर्देश का पालन कर हेमबती ने पुत्र को जन्म देने के लिए अपना गाउ छोड़ दिया और एक छोटे से गाउं में पुत्र को जन्म दिया हेमबती का पुत्र चंदर बरमान अपने पिता के समान तेजस भी बहादर और सक्ति साली था सोला साल की उम्र में वह बिना हतियार के सेर या बाग को मार सकता था पुत्त की असाधारण बीर्टा को देखकर हैंबती ने चंद देव की आरादना की जिन्होंने चंद बर्मन को पारस पत्तर भेंट किया और उन्हें खजराओ का राजा बनाया पारस पत्तर से लोहे को सोने में बदला जा सकता था चंद बर्मन ने लगातार का ये दुमे सांदार बिज़ाप्राप्त की उनसे कालेंजर का बिसाल किला बनाया मा के कहने पर चंद बर्मन ने तालाब और उद्द्यागनों से अच्छंदित खजराहों में पच्चासी अदूतिय मंदर का निर्मार करवाया और एक यग्यकायुजन किया जिसमें हैंबती को पाप मुक्त कर दिया चंद बर्मन और उसके उत्तरादिकारियों ने खजराहों में अनेक मंदरों का निर्मार करवाया